Good morning everyone, welcome to civil services study. Practice set R O A R O के लिए है और प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम जीएस के प्रश्नों पर। इस टेस्ट सीरीज़ की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर जो भी नया टेस्ट आएगा वहाँ तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अक्टूबर के फर्स्ट वीक में जो है आर ओ का फॉर्म आ जाएगा, तो समय कम है, प्रैक्टिस करते रहिएगा हर दिन। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर वन है, खाद्य श्रृंखला यानी फूड चेन के अनुसार मनुष्य होता है क्या? उत्पादक, अपघटक, उत्पादक, उपभोक्ता, उत्पादक, उपभोक्ता दोनों। देखिए, एनवायरनमेंट इकोलॉजी आपने पढ़ी हो, पर्यावरण पारिस्थितिकी की बुक पढ़ी हो या पर्यावरण पारिस्थितिकी की परीक्षा वाणी पढ़ी हो, तो फूड चेन को पढ़ा होगा उसमें, उसी के ऊपर ये सवाल है। फूड चेन के अनुसार मनुष्य होता है। देखिए, किसी पारिस्थितिक तंत्र में जो है सबसे छोटे या सबसे पहले आता है उत्पादक। उत्पादक कौन होते हैं? ग्रीन प्लांट होते हैं, प्रोड्यूसर उनको बोलते हैं, जैसे कि ये उत्पादक है, ठीक है। और इसको जो खाता है या इससे जो भोजन प्राप्त करता है वो होता है प्राइमरी कंज्यूमर यानी प्राथमिक उपभोक्ता। जो इसको खा गया वो हो गया सेकेंडरी कंज्यूमर यानी द्वितीयक उपभोक्ता। जो इन सबको खा गया वो हो गया, मतलब इन दोनों को खा गया वो हो गया टर्सरी कंज्यूमर यानी तृतीयक उपभोक्ता, ठीक है। इसके बाद फाइनल कंज्यूमर आते हैं यानी जो अंतिम उपभोक्ता होते हैं। ये चीज़ यहाँ भी ख़त्म हो सकती है, ठीक है। और इन सब के बाद इन सबको मिट्टी में मिलाने के लिए होते हैं डिकम्पोज़र, यानी खाद बनाने के लिए होते हैं डिकम्पोज़र। डिकम्पोज़र यानी अपघटक, जो इनको छोटे-छोटे कार्बनिक तत्वों में तोड़ देते हैं, जैसे कि कवक और बैक्टीरिया और छोटे सूक्ष्म कीट। तो मनुष्य तो है नहीं इसमें, कहाँ होना चाहिए मनुष्य? मनुष्य ये तो हो नहीं सकता डिकम्पोजर, अपघटक तो करता नहीं है वो, तो अपघटक जहाँ पर उसको हटा दीजिए। मनुष्य उत्पादक भी नहीं हो सकता क्योंकि अपना भोजन तो स्वयं नहीं बनाता वो। यहाँ भोजन गैस चूल्हे पर बनाने की बात नहीं हो रही है, खुद से बनाना, जैसे कि पौधे बनाते हैं सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, ठीक है। मिट्टी से जल, कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करते हैं, ऑक्सीजन को रिलीज़ करते हैं। तो उत्पादक भी नहीं हो सकता मनुष्य, जहाँ जहाँ उत्पादक है उसको हटा दीजिए, अब वो कंज्यूमर ही होगा, ठीक है। तो मनुष्य जो है वो शाकाहारी भी होता है, तो प्राइमरी कंज्यूमर भी है वो। अगर वो मांस खाएगा यानी प्राइमरी कंज्यूमर को खाएगा तो मनुष्य की स्थिति यहाँ भी हो सकती है, यहाँ भी हो सकती है, यहाँ भी हो सकती है और यहाँ भी हो सकती है। यहाँ नहीं होगी, यहाँ नहीं होगी, यानी एक तरह से वो कंज्यूमर ही हुआ, उपभोक्ता हुआ। अब यहाँ कौन सा उपभोक्ता है तो पूछा नहीं है, तो उपभोक्ता तो सी है आंसर।
ठीक है, तो प्रोड्यूसर उत्पादक होते हैं हरे पौधे यानी ग्रीन प्लांट। अब घटक बताई दिए आपको, फंगस, बैक्टीरिया और इंसेक्ट यानी कवक, जीवाणु और कीट। बाकी उपभोक्ता कौन कौन है? मनुष्य भी एक उपभोक्ता है, हिरण भी है, खरगोश भी है, बाघ भी है। अच्छा, खरगोश पूछ लें कौन सी श्रेणी का उपभोक्ता है, पहला, दूसरा, तीसरा, तो खरगोश तो शाकाहारी है, हरे पौधे से अपना भोजन प्राप्त करता है, घास खाता है, मेनली तो घास ही खाता है, तो ये हो गया प्राथमिक उपभोक्ता। हिरण, हिरण भी प्राथमिक उपभोक्ता यानी प्राइमरी कंज्यूमर है, ये वाला जो था। अब मनुष्य जो है वो प्राइमरी भी है, सेकेंडरी भी है, टर्सरी भी है, ये तो सर्वहारी है। और बाघ, बाघ प्राइमरी तो हो नहीं सकता क्योंकि घास फूस नहीं खाता ये, तो ये उच्च मांसाहारी ही होगा, यानी टर्सरी इसको कह लो या फाइनल कंज्यूमर इसको कह लो, क्योंकि ये तो खरगोश को भी खा जाएगा, हिरण को भी खा जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पर अजीत, तालाब पारिस्थितिक तंत्र में खाद्य श्रृंखला प्रारंभ होती है। In a pond ecosystem the food chain begins with छोटी मछलियों से, फाइटोप्लैंक्टन से, जू प्लैंकटन से, एक्वाटिक इंसेक्ट से, यानी छोटी मछली, पादप प्लवक, जंतु प्लवक, जलीय कीट। जैसे घास मरुस्थल था ऊपर वाला, वो घास की फूड चेन दिखाई थी आपको, तो घास में तो घास हो गई सबसे छोटी, ठीक है, या जिससे फूड चेन प्रारंभ होती है, खाद्य श्रृंखला प्रारंभ होती है, घास हो गई, छोटे पौधे हो गए। ऐसे ही तालाब के पारितंत्र में, तालाब में भी तो पौधे से ही होगी ना, तो छोटी मछली से तो होगी नहीं, जू प्लैंकटन से भी नहीं होगी, एक्वाटिक इंसेक्ट से भी नहीं होगी। एक्वाटिक इंसेक्ट तो वहाँ के अपघटक हो गए होते होंगे। ये होगी फाइटोप्लैंक्टन से, पादप प्लवक से, बी है इसका आंसर। इन सभी टेस्ट की आप फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हो ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। देखिए पादप प्लवक जो है वो जल की सतह की सबसे ऊपरी परत पर पाए जाने वाले सूक्ष्म पौधे होते हैं। ये जलीय पारितंत्र के निर्माता होते हैं। ये अपना भोजन बनाने के लिए सूर्य के प्रकाश को अवशोषित करते हैं और प्राथमिक उपभोक्ता द्वारा इनका सेवन किया जाता है, जैसे कि शैवाल हो गया, डायटम हो गया। अब जू प्लैंकटन की बात करें, जू प्लैंकटन यानी जंतु प्लवक, ये क्या होते हैं? जंतु प्लवक छोटे जंतु होते हैं जो क्रस्टेशियंस या सूक्ष्म जंतु जैसे कि मैरोप्लांक्टन कोमा जलीय पारितंत्र के प्राथमिक उपभोक्ता हैं। ठीक है, जैसे कि वहाँ टिड्डी था प्राथमिक उपभोक्ता, यानी ये जू प्लैंकटन फाइटोप्लैंक्टन को खाता होगा, अपना भोजन तो खुद बनाता नहीं होगा। और देखिए उनका भोजन पादप प्लवक होता है, ठीक है, फाइटोप्लैंक्टन, तथा बदले में द्वितीयक उपभोक्ता द्वारा उपभोग किए जाते हैं। अब इनको कौन खाएगा? जू प्लैंकटन को कौन खाएगा? जू प्लैंकटन को खाएगा सेकेंडरी कंज्यूमर, ठीक है। उस घास स्थल में सेकेंडरी कंज्यूमर कौन था? कौन था घास स्थल में सेकेंडरी कंज्यूमर? चूहा था जो टिड्डी को खा रहा था।
और यहाँ कौन होगा? यहाँ हो जाएगी स्मॉल फिश, ठीक है, छोटी मछली। अब आ गए जलीय कीट यानी एक्वाटिक इंसेक्ट। जलीय कीट सामान्यतः जंतु प्लवक और पादप प्लवक पर भोजन करने वाले जलीय पारितंत्र के द्वितीयक उपभोक्ता हैं। ठीक है, जो जलीय कीट होते हैं, एक्वाटिक इंसेक्ट होते हैं, वो जंतु प्लवक को भी खाते हैं और फाइटोप्लैंक्टन को भी खाते हैं। जो छोटी मछली है वो तृतीयक उपभोक्ता है, जो छोटे कीड़े मकोड़े और जंतु प्लवक को खाती है। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा क्लोरोप्लास्ट का एक उदाहरण है? तो छोटी मछली जो है वो फाइटोप्लैंक्टन को भी खा जाएगी, जू प्लैंक्टन को भी खा जाएगी, दोनों को खा जाएगी। तो कौन सा क्लोरोप्लास्ट का एक लक्षण है जो उसे स्वयं प्रतिकृति के योग्य बनाता है, यानी सेल्फ रेप्लिकेशन के योग्य बनाता है? आरएनए की उपस्थिति उपरोक्त में से कोई नहीं, डीएनए की उपस्थिति, डीएनए और आरएनए दोनों की उपस्थिति। क्लोरोप्लास्ट जो है वो सेल्फ रेप्लिकेट करता है। ये क्यों कर पाता है? क्योंकि डीएनए और आरएनए की उपस्थिति है उसमें। देखिए, क्लोरोप्लास्ट एक हरे रंग का प्लाज्मिड है जो एक पौधे की कोशिका के भीतर मौजूद होता है। क्लोरोप्लास्ट एक दोहरी झिल्ली वाली संरचना है, यह अर्धस्वायत्त होती है और इसका अपना डीएनए है। डीएनए जो है वो प्रतिकृति यानी रेप्लिकेशन बना सकता है और इसकी प्रतिलिपि यानी कॉपी भी बना सकता है। डीएनए और आरएनए दोनों ही क्लोरोप्लास्ट की प्रतिकृति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ठीक है, इसलिए डीएनए आरएनए दोनों वाला ऑप्शन सही होगा। जो पौधों की कोशिका में पाए जाने वाले ऑर्गेनेल हैं जो प्रकाश संश्लेषण यानी फोटोसिंथेसिस के लिए जिम्मेदार हैं। नंबर फोर पर आ जाइए। क्लोरोफिल जो है सूर्य के प्रकाश के डैश तरंग दैर्ध्य को अवशोषित करता है, लाल और नीले, हरे और नीले, हरे और लाल, इनमें से कोई नहीं। प्रश्न इंपॉर्टेंट है ये, इसका आंसर है लाल और नीला। देखिए क्लोरोफिल, क्लोरोफिल जो है वो हरे पौधे में प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला वर्णक जो है वो क्लोरोफिल है। क्लोरोप्लास्ट बोला है क्या? क्लोरोफिल सूर्य के प्रकाश के डैश, तो लाल और नीले। देखिए यह दृश्यमान प्रकाश स्पेक्ट्रम के नीले और लाल क्षेत्रों में सबसे अधिक कुशलता से अवशोषित करता है। तो ये है आंसर। नंबर फाइव पर आ जाइए। किसमें परिवर्तन के कारण रंध्र खुलते या बंद होते हैं? कोशिकाओं में न्यूक्लियस की उपस्थिति, कोशिकाओं में प्रोटीन संरचना, कोशिकाओं में जल की मात्रा, उपरोक्त में से कोई नहीं। रंध्र का खुलना और बंद होना, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कोशिकाओं में जल की मात्रा। रंध्र यानी स्टोमेटा, स्टोमेटा का खुलना और बंद होना एक ऐसी प्रक्रिया है जो गैसों, जो पौधों में गैस विनिमय और जल संतुलन को नियंत्रित करती है।
ये स्कूल में पढ़ा होगा आपने छोटी क्लासों में। देखिए, इस प्रक्रिया में दो मुख्य कोशिकाओं द्वारा नियंत्रित किया जाता है। इस प्रक्रिया को दो मुख्य कोशिकाओं द्वारा नियंत्रित किया जाता है, जिन्हें गार्ड सेल कहा जाता है। रंध्र छिद्र के आसपास गार्ड कोशिकाएँ स्थित हैं और छिद्र को खोलने और बंद करने के लिए जिम्मेदार होती हैं वो। और जल का अपवाह रक्षक कोशिकाओं द्वारा रंध्रों के खुलने को नियंत्रित करता है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा कोशिकाओं में जल की मात्रा। नंबर सिक्स पर आ जाइए। मानव शरीर में पेशियाँ, पेशियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट गलत है, कौन सा कथन गलत है? पेशियाँ को क्या कहा जाएगा? पेशियाँ होती हैं मसल्स। पेशियाँ या मांसपेशियाँ या मसल्स, ये तीनों एक ही बात है। तो पेशियाँ केवल हड्डी को धक्का दे सकती हैं, पेशियाँ युगल में काम करती हैं, सिकुड़ने पर पेशियाँ छोटी सख्त और मोटी हो जाती हैं, उपरोक्त में से कोई भी नहीं, मतलब उपरोक्त में से कोई भी गलत नहीं है, तीनों के तीनों सही है कहना चाह रहा है डी। नहीं, एक तो गलत है। देखिए, पेशियाँ या मसल्स सिकुड़ने पर छोटी मोटी और सख्त हो जाती हैं, ठीक है। पेशियाँ या मसल्स युगल में काम करती हैं, ये भी ठीक है। पेशियाँ धक्का नहीं दे सकती हड्डियों को, यही गलत है, यही आंसर है। देखिए, पेशियाँ या मसल्स मानव कंकाल तंत्र का हिस्सा हैं और इन पेशियों से पेशी तंतु पेशियों और पेशुक तंतु के समानांतर बंडल बनाते हैं और पेशियों में एक्टिन, मायोसिन, ट्रोपोनिन और ट्रोपोमायोसिन जैसे विभिन्न प्रोटीन होते हैं। पेशियाँ चलन में सहायता करती हैं। पेशियाँ यानी मसल्स खींचने में सक्षम होती है, लेकिन ये धक्का देने में सक्षम नहीं होती, तो गलत है पहला वाला स्टेटमेंट। ऐसा इसलिए है क्योंकि पेशियाँ एक्टिन और मायोसिन प्रोटीन की मदद से सिकुड़ती हैं। मांसपेशियाँ या पेशियाँ या मसल्स युगल में काम करती हैं, एक मांसपेशी सिकुड़ती है तो दूसरी शिथिल होती है, इस प्रकार यह युगल में काम करती हैं। पेशियाँ जो है सिकुड़ने पर छोटी मोटी सख्त हो जाती हैं और सरकोमियर की लंबाई सिकुड़ने के दौरान कम हो जाती है। शिथिल अवस्था में पेशियाँ लंबी और पतली हो जाती हैं। नंबर सेवन पर आ जाइए। शरीर की प्रतिरोधक क्षमता से जुड़ा सबसे महत्वपूर्ण कोशिका प्रकार है कौन सा है इनमें? माइटोकॉन्ड्रिया, लिम्फोसाइट, प्लेटलेट, आरबीसी। शरीर की प्रतिरोधक क्षमता से जुड़ा महत्वपूर्ण कोशिका प्रकार है लिम्फोसाइट, उसमें भी टी लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट। देखिए, प्रतिरोधक क्षमता संक्रामक घटक से सुरक्षा को कहते हैं, ठीक है, यानी आपकी इम्यूनिटी, शरीर की इम्यूनिटी। प्रतिरक्षी तंत्र में ऐसी कोशिकाएँ होती हैं, जो आपका इम्यून सिस्टम है उसमें ऐसी कोशिकाएँ होती हैं जो हमलावर रोगजनक को मार देती हैं। और हमारे शरीर में लिम्फोसाइट, मोनोसाइट, न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल और बेसोफिल होते हैं। लिम्फोसाइट जो है वो एग्रान्यूलोसाइट का एक प्रकार है, ठीक है। यह दो प्रकार का, बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट।
टी लिम्फोसाइट की बात करेंगे पहले तो रोगजनक यानी पैथोजन को मारने और प्रतिरक्षी के उत्पादन में मदद करते हैं टी लिम्फोसाइट्स, प्रतिरक्षी यानी एंटीबॉडी बनाने में। और जो बी लिम्फोसाइट है वो प्रतिरक्षी यानी एंटीबॉडी का उत्पादन करते हैं और बाहरी प्रतिजन के साथ जुड़ते हैं यानी एंटीजन के साथ जुड़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट पर आइए, लाइकेन में एक क्लोरोफिल युक्त सहभागी डैश एक साथ रहते हैं। शैवाल कवक, कवक जीवाणु, शैवाल विषाणु, जीवाणु विषाणु। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी सिविल सेवा, स्टेट पीसीएस में पूछा जाता रहा है और बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है। और इसका आंसर है शैवाल और कवक, ऑप्शन नंबर ए। देखिए जो लाइकेन है वो शैवाल और कवक के बीच सहजीवी संबंध है। कवक शैवाल को बढ़ने के लिए एक स्थिर सतह प्रदान करता है। शैवाल प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से दोनों सहभागी के लिए भोजन का उत्पादन करता है। दोनों मतलब खुद के लिए भी और कवक के लिए भी। यह पारस्परिक संबंध लाइकेन को चट्टान की सतह और पेड़ की छाल जैसे कठोर वातावरण में जीवित रहने की अनुमति देता है। नंबर नाइन पर आ जाइए, साइनोबैक्टीरिया एक प्रकार का डैश है, क्या है? प्रकाश संश्लेषक विषाणु, प्रकाश संश्लेषक जीवाणु, प्रकाश संश्लेषक कवक, प्रकाश संश्लेषक झाड़ी। साइनोबैक्टीरिया बैक्टीरिया ही है, यह है प्रकाश संश्लेषक जीवाणु यानी बी। देखिए साइनोबैक्टीरिया या नीली हरी शैवाल या ब्लू ग्रीन एल्गी एक प्रकार के प्रकाश संश्लेषक जीवाणु हैं। वे अपने प्रकाश संश्लेषण के उप उत्पाद के रूप में उप उत्पाद के रूप में ऑक्सीजन का उत्पादन करते हैं। साइनोबैक्टीरिया आमतौर पर कहाँ कहाँ पाया जाता है? साइनोबैक्टीरिया पाया जाता है अलवणीय जल में, ब्लू ग्रीन एल्गी कहाँ? अलवणीय जल में, समुद्री वातावरण में, मिट्टी में, चट्टानों पर। देखिए छोटी छोटी घास जैसी दिखेगी आपको, काई जिसको बोलते हैं हिंदी में, ग्रीन काई। ठीक है, पैर रखोगे तो फिसल जाओगे उस पर, गिरोगे बुरी तरह। तो अलवणीय जल में भी ये हो जाती है, समुद्री वातावरण में मिल जाती है अगर पानी रुका हुआ है तो, किनारों पर, मिट्टी में भी और चट्टानों पर भी। दसवां प्रश्न है, कंकाल के वे हिस्से जो हड्डियों की तरह सख्त नहीं होते, जो मोड़े जा सकते हैं, उन्हें किस नाम से जाना जाता है? जैसे कि आपका कान है, आप कान को मोड़ सकते हो, जो आपका नाक का बाहरी वाला पार्ट है उसको इधर उधर मोड़ सकते हो, तो वो कार्टिलेज है वो, ठीक है, कार्टिलेज बोलते हैं उसको, यानी उपास्थि। देखिए मानव कंकाल तंत्र में हड्डियाँ और उपास्थि होते हैं, यानी बोन और कार्टिलेज। यह आंतरिक अंगों की रक्षा करते हैं और शरीर को सहारा प्रदान करते हैं। उपास्थि या कार्टिलेज एक प्रकार का संयोजी ऊतक है और कार्टिलेज में उपास्थि अणु होते हैं। यह लचीला होता है और आघात अवशोषक के रूप में काम करता है। कंकाल के वे भाग जो हड्डियों की तरह कठोर नहीं होते और मोड़े जा सकते हैं, कार्टिलेज कहलाते हैं, यानी उपास्थि। यह बाहरी कान और नाक की नोक में मौजूद होता है। जोड़ भी इन्हें इन्हीं के बने होते हैं और गति में मदद करते हैं।
नंबर इलेवन पर आ जाइए, रक्षा अनुसं, रक्षा अधिग्रहण परिषद यानी डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल डीएसी का अध्यक्ष कौन होता है? President, home minister, defence minister, CDS. रक्षा अधिग्रहण परिषद का अध्यक्ष होता है रक्षा मंत्री। देखिए, रक्षा अधिग्रहण परिषद का अध्यक्ष रक्षा मंत्री होता है, सीधे सीधे याद रखिएगा defence minister. Sea dragon sea dragon 2023 युद्धाभ्यास निम्नलिखित में से कौन सा देश शामिल नहीं है उसमें? सी ड्रैगन में है जापान, अमेरिका, भारत, ऑस्ट्रेलिया इसमें नहीं है। सी ड्रैगन 2023 भारत, अमेरिका, कनाडा, जापान और दक्षिण कोरिया का साझा पनडुब्बी रोधी अभ्यास है। ऑस्ट्रेलिया नहीं है इसमें। इस अभ्यास का उद्देश्य क्या है? मित्र नौसेनाओं के बीच साझा मूल्यों और एक खुले समावेशी हिंद प्रशांत क्षेत्र हेतु प्रतिबद्धता के आधार पर उच्च स्तर का तालमेल तथा समन्वय स्थापित करना। बुमचू फेस्टिवल, बुमचू महोत्सव का संबंध निम्नलिखित में से किस राज्य से है? बुमचू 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 है सिक्किम का, डी है इसका आंसर। देखिए, बुमचू एक वार्षिक पवित्र जल फूलदान अनुष्ठान है जो ताशीदिंग मठ में मनाया जाता है। ताशीदिंग मठ कहाँ पर है? सिक्किम में, तो सिक्किम का हो गया है। ताशीदिंग मठ सिक्किम में रंगीत नदी के ऊपर एक पहाड़ी की चोटी पर स्थित सबसे पवित्र बौद्ध स्थलों में से एक है। और बुमचू का अर्थ तिब्बती भाषा में क्या होता है? पवित्र जल का बर्तन। बंद अर्थव्यवस्था पे कई बार हमने चर्चा की है टेस्ट सीरीज में। बंद अर्थव्यवस्था या क्लोज्ड इकोनॉमी क्या होती है? ये मुद्रा पूर्णतः नियंत्रित होती है, घाटे की वित्त व्यवस्था होती है, केवल निर्यात होता है, ना तो निर्यात होता है ना ही आयात होता है। तो बंद अर्थव्यवस्था मतलब क्लोज्ड इकोनॉमी, ना आयात हो रहा है देश में, ना निर्यात हो रहा है, ना कोई चीज़ बाहर से आ रही है, ना अपने देश की दूसरे देश में जा रही है। तो डी है इसका आंसर। देखिए, बंद अर्थव्यवस्था उसे कहते हैं जिसमें बाहरी अर्थव्यवस्था के साथ कोई व्यापारिक गतिविधि नहीं होती, इसलिए बंद अर्थव्यवस्था पूरी तरह से आत्मनिर्भर होती है, जिसका अर्थ है कि व्यापार संबंधित कोई भी आयात देश में नहीं आता है और कोई भी निर्यात देश से बाहर नहीं जाता है। बंद अर्थव्यवस्था वास्तविक रूप से संभव है ही नहीं, क्योंकि हर देश को किसी न किसी चीज़ की आवश्यकता तो होती है। जिसके पास तेल ज़्यादा है, प्रोड्यूस हो रहा है, तो तेल दे के पानी ले लो, ठीक है, क्योंकि उसने समरसेबल लगाया, पानी निकालने के लिए तेल निकल गया, पानी है ही नहीं, तो बगल वाले देश से पानी ले लो, अपना तेल उसको दे दो, ठीक है। देखिए, ब्राज़ील एकमात्र ऐसा देश है दुनिया का जिसमें सबसे कम आयात होता है, सबसे कम आयात करता है वो, इसलिए ब्राज़ील की अर्थव्यवस्था को बंद अर्थव्यवस्था माना जाता है।
नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। पृथ्वी ग्रह पर नदी प्रणालियों के महत्व के संदर्भ में जागरूकता को बढ़ाने के लिए प्रत्येक वर्ष मार्च में मार्च में कब, मार्च ये तो मार्च ही बोलेंगे, नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस यानी international day of action for rivers मनाया जाता है। चौदह मार्च को, बाईस मार्च को, बीस मार्च को, पच्चीस मार्च को। नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? बाईस मार्च को तो विश्व जल दिवस मनाया जाता है, चौदह मार्च को मनाया जाता है, ठीक है, यहाँ आएगा चौदह मार्च। देखिए, पृथ्वी ग्रह पर नदी प्रणालियों के महत्व के संदर्भ में जागरूकता को बढ़ाने हेतु प्रत्येक वर्ष चौदह मार्च को नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है और इस वर्ष यानी वर्ष दो हज़ार तेईस में इसकी पच्चीसवीं वर्षगांठ मनाई गई और थीम भी इसकी है राइट्स फॉर रिवर्स, नदियों का अधिकार, राइट्स ऑफ रिवर्स। जोजिला दर्रा कहाँ पर है? जोजिला दर्रा बंद हो जाता है सर्दियों में ये, तो जोजिला सुरंग बनाई जा रही है दो हज़ार अठारह से। जोजिला है लद्दाख में, सी है इसका आंसर। देखिए, जोजिला लद्दाख के कारगिल जिले में स्थित एक उच्च पहाड़ी दर्रा है। यह दर्रा लेह और श्रीनगर को जोड़ता है, साथ ही यह केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख और कश्मीर के बीच महत्वपूर्ण संपर्क मार्ग प्रदान करता है। जोजिला दर्रा सर्दियों के दौरान भारी बर्फबारी के कारण बंद हो जाता है, जिससे लद्दाख क्षेत्र का कश्मीर से संपर्क टूट जाता है। इसी को ध्यान में रखते हुए जोजिला सुरंग परियोजना की शुरुआत की गई थी वर्ष 2018 में, और यह सुरंग एशिया की सबसे लंबी और सामरिक द्विदिशात्मक सुरंग है जो श्रीनगर, कारगिल और लेह के बीच पूरे वर्ष संपर्क प्रदान करेगी। अब इतने सारे प्रश्न करंट से रिलेटेड, मतलब साइंस से रिलेटेड थे ऊपर। अब आ गया ये प्रश्न हिस्ट्री का। पाल वंश के संदर्भ में विचार करेंगे। चार चार स्टेटमेंट है, कौन सा सही होगा? पाल वंश की स्थापना की थी गोपाल ने। गोपाल ने बंगाल को अपने नियंत्रण में एकीकृत किया और मगध यानी वर्तमान के बिहार को अपने नियंत्रण में ले लिया। तीसरा स्टेटमेंट, बिहार में उदंतपुरी मठ की स्थापना भी गोपाल ने ही की थी। गोपाल ने की थी, धर्मपाल ने की थी। और धर्म परिवर्तन के बाद गोपाल को बंगाल का पहला बौद्ध सम्राट माना गया। कोई स्टेटमेंट ऐसा भी है कि जिसमें चारों सही हैं? है बिल्कुल, तो चारों भी सही हो सकते हैं ये। बिल्कुल पाल वंश की स्थापना गोपाल ने की थी, ठीक है, और गोपाल ने बंगाल को अपने नियंत्रण में एकीकृत किया और मगध को भी अपने नियंत्रण में ले लिया, तो दो सही हो गए। बिहार में उदंतपुरी मठ की स्थापना गोपाल ने ही की थी, तीन सही हो गए, तो अब तो चारों सही होंगे क्योंकि वन टू थ्री कोई है ही नहीं। धर्म परिवर्तन के बाद गोपाल को बंगाल का पहला बौद्ध सम्राट माना गया, तो ये भी सही है।
देखिए, पाल वंश की स्थापना की थी गोपाल ने, एक नंबर में अलग से पूछा गया प्रश्न, कई बार पूछा गया। बिहार के उदंतपुरी में मठ की स्थापना भी गोपाल ने ही की थी। धर्म परिवर्तन के बाद गोपाल को बंगाल का पहला बौद्ध सम्राट माना गया और गोपाल ने बंगाल को अपने नियंत्रण में एकीकृत किया और यहाँ तक कि मगध को भी अपने नियंत्रण में ले लिया उसने। क्वेश्चन नंबर एटीन पर आ जाइए। शुक्र ग्रह के संदर्भ में विचार करेंगे, बताना है कि कौन सा इसमें सही नहीं है। देखिए, यह सूर्य का दूसरा निकटतम ग्रह है। सबसे निकटतम कौन है? बुध। और सौरमंडल का सबसे छठा सबसे बड़ा ग्रह है। यह सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह है। इसका अधिकतम तापमान 450 डिग्री सेल्सियस और अम्लीय मेघ की वर्षा होती है इसके ऊपर, और इसी के चक्कर में जीवन संभव नहीं है इस पर। और शुक्र ग्रह अन्य ग्रहों के सापेक्ष घूर्णन करता है और इसका सूर्य पश्चिम में उदय होता है और पूर्व में अस्त होता है। जब इसका सूर्य पश्चिम में उदय हो रहा है, पूर्व में अस्त हो रहा है, तो दूसरे ग्रह के सापेक्ष तो कैसे घूर्णन कर गया, उल्टा कर गया है तो फिर, और यही गलत है। ठीक है, पृथ्वी का सूरज पूरब से निकलता है, पश्चिम में छिपता है, लेकिन इसका तो ऐसा नहीं है ना, इसका तो पश्चिम में उदय हो रहा है, पूरब में छिप रहा है, तो दूसरे ग्रह के तो विपरीत हो गया ये। और इसका कोई भी चंद्रमा नहीं है, ना ही इसके पास वलय है। ठीक है, वलय क्या होता है, जैसे मान लीजिए प्लेनेट है तो एक ऐसा रिंग जैसे बनता है, देखिए ये बृहस्पति में आपने देखा होगा, शनि में देखा होगा। देखिए हाल ही में नासा के मैगलन अंतरिक्ष यान ने, मैगलन अंतरिक्ष यान जो है शुक्र पर भेजा था कई साल पहले नासा ने, ठीक है, उसने क्या किया है, विभिन्न कक्षाओं में शुक्र की विभिन्न कक्षाओं में शुक्र ग्रह की सतह की तस्वीरें ली, ठीक है, उसके चारों ओर घूम रहा है वो, और इस ग्रह पर दो वर्षों में अथवा उसने देखा, मतलब इस मैगलन अंतरिक्ष यान ने देखा कि शुक्र ग्रह पर दो वर्षों में अथवा तीन बार, दो वर्षों में दो या तीन बार कुछ स्थानों पर ज्वालामुखीय गतिविधियाँ होने की आशंका जताई उसने, मैगलन ने। अब बात करते हैं शुक्र की, तो शुक्र जो है दूसरा निकटतम ग्रह है सूर्य का और सौरमंडल का छठे सबसे बड़ा ग्रह है, और इसे पृथ्वी की जुड़वा बहन भी कहा जाता है या जुड़वा ग्रह भी कहा जाता है। देखिए सौरमंडल का जो शुक्र ग्रह है उस पर जीवन संभव नहीं है, क्योंकि उसकी जो सतह का तापमान है वो साढ़े चार सौ डिग्री सेल्सियस तक जाता है। ठीक है, इसमें तो सब कुछ पिघल जाएगा। और अम्लीय मेघ की वर्षा होती है इस पर, एसिड रेन की खतरनाक वर्षा होती है इस पर, जो इसको जीवन की संभावना को बिल्कुल जो है नकार देती है, यानी असंभावित जगह बनाती है जीवन के लिए ये।
और शुक्र ग्रह अन्य ग्रह के सापेक्ष नहीं बल्कि विपरीत घूमता है, मतलब अन्य ग्रह के सापेक्ष घूर्णन नहीं करता बल्कि सापेक्ष विपरीत घूर्णन करता है। अर्थात इसका जो सूर्य है वो पश्चिम में उदय होगा और पूर्व में अस्त होगा। शुक्र ग्रह के साथ साथ मतलब बुध के साथ साथ इसका भी कोई चंद्रमा नहीं है, ना ही कोई वलय है। यानी बुध का भी कोई सैटेलाइट नहीं है, जैसे पृथ्वी का चंद्रमा है ना, चंद्रमा या सैटेलाइट या उपग्रह, वैसे इसका कोई नहीं है, ना वलय है इसके पास ना चंद्रमा है। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस राज्य में है? कई बार हमने चर्चा की है। नागरहोल है कर्नाटक में, ये है इसका आंसर। देखिए नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान को राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है। यह कर्नाटक के कोडागू और मैसूर जिलों में स्थित है। बांदीपुर, मुदुमलाई और वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य इस अभ्यारण्य के निकट स्थित हैं। इसके किसके? नागरहोल के। एक नागरहोल नदी है, नागरहोल नदी इस उद्यान से होकर बहती है और धीरे धीरे काबिनी नदी में मिल जाती है वो। ठीक है, तो इसी नदी के नाम से जो है, नाम पर इसका नाम रखा गया नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान। अब हम आएंगे ट्वेंटी प्रश्न पर, अंतिम प्रश्न है ये। भारत में गिद्धों यानी वल्चर की मौत के कारणों का अध्ययन करने के लिए वर्ष 2001 में, बारह तेरह साल हो गए, वर्ष 2001 में, बाईस तेईस साल हो गए, वर्ष 2001 में कहाँ पर एक गिद्ध देखभाल केंद्र स्थापित किया गया था? यानी वल्चर केयर सेंटर कहाँ पर स्थापित किया गया था वर्ष 2001 में? ये किया गया था हरियाणा में। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। देखिए फरवरी 2023 में पक्षियों पर की गई पहली सामरिक जनगणना के अनुसार वर्तमान में तमिलनाडु में, कर्नाटक में और केरल में गिद्धों की संख्या 246 है, तीनों में मिलाकर। और भारत में गिद्धों की मौत के कारणों का अध्ययन करने के लिए वर्ष 2001 में हरियाणा के पिंजौर में एक गिद्ध देखभाल केंद्र यानी वल्चर केयर सेंटर स्थापित किया गया था। और वर्तमान में भारत में नौ गिद्ध संरक्षण और प्रजनन केंद्र है, जिनमें से तीन बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी द्वारा प्रशासित हैं। इन नौ में से पिछले कई वर्षों में गिद्ध की संख्या कम होती जा रही है और उसका कारण है जो डिक्लोफेनिक दवाइयाँ होती हैं वो उनके किडनी और लीवर को फेल कर देती हैं। गिद्धों के डिक्लोफेनिक दवाइयों का यूज़ होता है गायों में यानी मवेशियों में, उनके बुखार उखार जब आता है मवेशियों को और वो मर जाती हैं, तो उन मरी हुई गायों या मवेशियों को खाकर गिद्ध के शरीर में चला जाता है वो डिक्लोफेनिक सोडियम, डिक्लोफेनिक दवाइयाँ, उसी से उनका किडनी और लीवर फेल हुआ कई सालों में और गिद्धों की संख्या कम होती गई। ठीक है, वल्चर दिखते ही कहाँ हैं अब। तो ट्वेंटी प्रश्न थे ये।
इनकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। इन सभी की आप फुल टेस्ट पीडीएफ सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो, ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके, ठीक है। यानी पेड Telegram ग्रुप से आप जुड़ सकते हो जिसका प्राइस है थ्री डबल नाइन बस। बाकी सब्सक्राइब रखिएगा Civil Services Study चैनल को। धन्यवाद।